मैं दॉक्टर साशीवसन कुमार जो एक मनोश के इस्सक हूँ आज आप से एक जो बड़ी कॉमन समस्या है OCD इसके बारे में मैं बाफ करना चाहता हूँ OCD हमारे समाज में कम से कम 3-4 परशन लोगों को फिता है जो कॉमन सिम्टम्स हैं OCD के उसमें एक तो ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान रखना बार बार हाथ धोना हमेशा मन में एक डर रहना कि मुझे कुछ ने कुछ बीमारी लग जाएगी इस वैसे वैसे जगों पर जाने से बचना ये सब कॉमन लक्षन है इसके अलावे कुछ और रचन होते हैं जैसे एक विचार आता है कि अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो हमारे घ्र में परिवार को कुछ नहीं हो जाएगा तो वो एक particular चीज़ जरूर करते हैं और बार बार करते हैं जब तक वो नहीं करते हैं उनका मन नहीं मांगता है उन्हें पता होता है कि हम ये गलत हैं और जो मैं कर रहा हैं वो सही नहीं है लेकिन वो इस पे control नहीं रख पाते हैं जब control नहीं रख पाते हैं तभी इसको हम बिमारी का रूप मानते हैं इसके अलावा कुछ symptoms होता है जो इसमेट्रिकल symptoms बोलते हैं symmetric symptoms होता है dots होता है जिसे कि आपने कपड़े पहना है तो आपको लगा कि मैं ठिक से नहीं पहना हूँ यह बाल डाब ने कंखी किया तो रहते हैं है बाल ठिक से कंखी नहीं हुआ है त्थृते पहने हैं इस सब्छंप होते हैं बारबर रखते हैं tendency दोब रोबे चाहिए आपको लगे कि यह स्के यह दुबारए से उसको रखते हैं इस तरह के symptoms होता है इसमें की तब आपको लगता है यह सब OCD के symptoms है जब डौट होता है कपड़ों के बारे में जूतों के बारे में तो आप उसे पूछते हैं घर वालों से दोस्ते क्या मैं ठीक लग रहा हूं मेरे कपड़े ठीक हैं की नहीं है या जूते ठीक बंगे हुएं अगर आपको डौट है तो बहुत लोग बार बार उसको बांगते हैं खोलते हैं बहुत बार चीज़ों को देखते हैं तो इस तरह से यह चीज़ें लगतार उनको परसान करते रहते हैं और यह irresistible होता है उनको पता होता है कि मैं जो कर रहा हूं बकवास है इसका कोई meaning न पाते हैं और चाहकर भी अपने विचार को अपने जो विचार है उसको रोक नहीं पाते हैं और विचारों के बदले में लोग पर किरियाएं करते हैं जैसे बार बार हाथ होना यह विचार होता है कि हमारे हाथ गंदे हैं उसके विवज़ में बार बार हाथ होते हैं कुछ बार-बार साफ करते हैं कपड़े साफ बार-बार करेंगे नहाने में भी बार-बार ज्यादा समय लगता है उनको ज्रों से ज्यादा समय बिताएंगे तो यह उनको लगता है उनको पता होता है यह सब ठीक नहीं है और जो मैं कर रहा हूं वह सही नहीं है उसके बार-बार करत तभी हम इसको OCD मांगते हैं जब ये कोई भी विचार ये कोई भी आपकी सिम्टम्स आपको अपने पर्सनल लाइफ में पर्फेस्नल लाइफ में रूटीन लाइफ में परसानी पैदा करने लगे तब वो डिजीज का रूप हो जाता है जिसको क्या हम लोग बोलते हैं सोस्य को प्रेशनल डिस्फंक्शन होने लगे तब आपको किसी भी मनों चकेट सक्स मिलना चाहिए और चुकि OCD ये कैसी बिमारी है जो ट्रीट होने में भी समय जादा लेता है ठीक होने में बहुत समय लेता है दबाई जब तक 2-3 मेने नहीं चलता है इसमें कोई सुभार नहीं जबकि डिप्रेशन में साइकोसिस में या दूसरे पैनिक डियोडर में या दूसरे सकाड़ी योडर में इस तरह की समस्या नहीं है OCD में रिस्पॉंस रेट बहुत पूर होता है और जादा देर तक दवाई खाने के बाद फाइदा होता है और ठीक होने के बाद आप इसको दवाई को बंद भी कोर्सिस नहीं करना चाहिए जोकि अगर एक बार रिलैक्स होता है तो फिर दुआरा से ठीक होने में भी जाद सकाटिस से मिलें और किसी भी सकाटिस से आप मिल सकते हैं अपने आसपास के अरिया से या जहां से आपको पसंद होता है थाइंग यू झाल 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 झाल